मतलब जीरो कॉस्त दे उपपर तुसे काम करोंगे और जडी 30 lux रहेगे ओंटल रहेगी आफ्टर वीजा जी सारी दी सारी फीज आंडो बाद अम्भासीवी बिल्कुल जीरो शार्र मेरेख वेख अब इस क्रिसमेश और पाफर हिएंगे मेरे कोल उन्हानों 20 फीस ताक नी पे करनी पोगी एवन के उस्तो बाद भी जेडे आणगे अबैसी फीस सिरफ पे करनगे ते उस्तो बाद जो तो उन्हाना वीजा आया साथी फीच चों बैसी फीच भी अड़ेस्ट करागे दमागे होना नो कोई भी स्टूडेंट आन्दा अपने को ता ओप कई खुशी भी होन देने कोई दूखी भी होन देने कि मेरी पहला चार रिफ्यूजल आई है या पांज रिफ्यूजल आई है यह तो अड़ी प्रफाइल बाख्याना घया या उन्ना दे ब्राबर हो है फिर भी रिफ्यूजल क्यों दे रही है यह तो अड़ी अड़ी डोकुमेंट सा हो ही लिए ने गानता प्लान की मना रही हो थे जांदा सब ने कि नेगटिव इंबेक्ट पेंदा एक्चुल रिफ्यूज़ दा रीजन के उन्दा कैनेडियन अंब ऐसी सैटिस्फाई नहीं हो रही कि तुसी यह आके स्टे करोंगे तुसी वापस सी जाओंगे ते उन्हानों सैटिस्फाई ही यह चीज़नू करना हुदा कि तुसी अपा गल कर रहे हैं इमन प्रीज जी देना मैल हो देनिया और इमन प्रीज जी एक्सपर्ट है पहला एक तुसी इंट्रिव्यू देखी हो नहीं है साड़ी स्काइब दे इंट्रिव्यू सी कि ओधे वेच इननाने काफी अच्छी इंफर्मेशन दती सी बच्चाने बास से आज एक रिक्वेस्ट कीती सी हो इननू की थूरिस्ट वीज बड़ा सुरॉन चाही है कि थूरिस्ट वीज लगेजन्द है ॥ी आके चैनेडा लगेजन्द है त्रीज से कनेडा प्रीज जी बील के से और म मिलवाने था न बिस सब्सक्राइब एक गल पुछूंगा पहला जो इन्फरमेशन दोसी बहुत कारगर से दो हुए मेरे कॉल कॉल्स भी आइगा लोगाने एक मौरीशिस जाकर बंदा पढ़ सकते पाथ भी ले सकते हैं अज अन डिमांड में थोड़े को ला एदे वेच्छ कुछ लोग का ना एक दसके तुसी इस क्वेश्चन तो शुरू कर दे अपा जी फॉर्मेल्टी जा देखो बिल्कुल सिंपल हुँदी है जो अपा डेली लाइफ रूटीन चापा चलदा भी है जो आपा नोर्मली आइटेर भी पर देया आपा या कुछ भी अपा पैन काड अपने को लोंदा है जो कोई खास केटेगरी बिजिदा वीजा होंदा है असानी दिन आपा कहा सकते है या मतलब कोई एज ब्रैकेट आइए बंदा है बड़े आ होना चाहीदे ये इज वीच भी कुई हो कारण बंदा जी कोई मैटर नहीं करता है आपने कोल फंडिंग जुरूर एच्छे होनी चाहिए दिया काउंट दे विच पांस्तो शेला खर पर फंडिंग होनी चाहिए दिया ते अगर फंडिंग नहीं भी हैगी तुसी पुआ सकते हो एक दिन पराणी होगे कोई चेक करनी ताम ही तो अनुक मतलब की सेज ब्रेक्ट दावीजा ते इनना ने भी अपनी फंडिंग लेटेस्ट ही दिखाए सेगी इवन के दू दिन पहले ही पाइसी जदा फाइल लानी होगे ना मेंटेन कारके ता वो कित्ता सीगा ते आई टी आर भी इनना ने लेटेस्ट बाच परवाईया सीगे त ते इनना ने वापस क्यों आना ते जो तो इनना रीजन कलियर हो जानता था इस इनना नों वीजा मिलूगा ही मिलूगा सारी पाइमेंट वीजे तो बाध बढ़ा चाल रहा मार्केट दे वेचे तुस्के भी बाच ची लाने हो देखो वैसे यह न तो ऑपाUNT सर्वीस देन एल लिए Hyun την मार्केट पर गारनेंadaşन इनने मिस गैड़ क लेने क्लाइंट्स प्रोशाamat उठ विज़े दुबाद ले ताकि क्लाइंट दा विश्वास बने रहे शाड़ा असी उना दा काम करिये ते वीज़े दुबाद वसानू साड़ी मैनत देदें विज़े लाइसेंस ने सारे अपने इटपुटो शिंगर निकल दे शी आज दा महूल एद्ना आए कि एटपुटो एजेंट निकल देड़ड़ा नोलेज होए ना हुए कोई दिकत नहीं लाइसेंस की पिज्ञास आठी यार चाल लाइसेंस दा कुछ नहीं है गा नोलेज मैटर कर दी है जिन्नों एक्सपीनियस है तो अड़ी फाइल नो किद्धा मेंटेन करना होना नहीं फाइल नानी कोई बड़िगा नहीं तो उसी आप ला सकने हो फाइल नो मेंटेन किद्धा करना है अपाई लैबोरेट किद्धा करना वाल तो अड़ी फाइल नो ए मैटर कर दी है ओही एजेंट कर सकता है जिन्नों प्रॉपरली तो अड़े उन नॉलेज होगी कैनेडा बारे कि किद्धा किद्धा प्रोसेस चलता है नॉर्मली फाइल ना सर कोई मैटर नहीं करता फिर रिफ्यूजल नहीं आ दी है यही कारणा लोगा नो बड़ा लगता है कि टूरिस्ट वीजा जा विजिटर वीजा बड़ा ओखा कम है यही कारणा वीज़े करके लोगे इनों पर फाइल बाकिया नहीं वद्या या उनना दे बराबर है फिर भी रिफ्यूजल क्यों दे रही है केड़ी कमी हो सकती है था कमी सिर्फ आहीं हुं दिया कि अपकिना फाइल ला रहे है तो आड़े डोकुमेंट सा औही रहने ने आज लाओ कानू लाओ सेम डोकुमेंट से प्लैंड की बना रहे होते जान दा तुसी वापस के वाना यह बहुत मैटर कर दा दा देखो हुं रीसेंट नहीं मैं कहूंगा लास्ट मन्त एक दी आठ रिफ्यूजलां भी आया है उन्हादा भी वीजा निकले है इतना दा कोई इशू नहीं हुदा रिफ्यूजल नो सबने की नेगटिव इंबेक्ट बेंदा एक्चुल रिफ्यूजला दा रिजन के उन्दा कैनेडियन अंबैसी सैटिस्वाइन होरी कि तुसी यह आके स्टे करोंगे तुसी वापस सी जाओंगे ते उन्हानों सैटिस्वाई ही यह चीज़न करना हुंदा कि तुसी उते जा नियुक्त शाओंगे तुसी जाओंगा तुसी तुसी गल कीते के और बच्चे जो है का वीजा आया थोटा एसे तरीक के देना अलब यह भी कुछ ऊने चाहाँ था वीजागा हुनदा है विछ तरीक कि यह बी कुछ कोई होंदा है।CH जोथा एड़ा मरजी तो फिक जून चला ऑज मूरु ग्रपस परपस क्रियर उन्हाँ चाहँदा है जो नई ऐंगास明े प्रपस क्लियर होंदा है तुसी एग्जेक्ट लिए क्लाइंट नूँ उन्हानू मीट करन चलने हो कुम अन्फिरां दा प्लान नी होंदा हो तुसी उन्हानू मिलन चलने हो ते मेलके वापस आना अगर कोई बंदा इस वीडियो नूँ देख के होंदा है तो थोड़े कोल की ओफर दो होंगे साड़े क्लाइंट नूँ साड़े मतलब विवर नूँ साड़े वलनों क्रिस्मस नियुवर्दी ओफर ही समझ लो हा साड़े वलनों आनू ए ओफर मिलूगी जेड़े भी पहले वीक स्टूडेंट आनगे मेरकोल उन्हानू आनू अम्बैसी फीस ताक नी पे करनी पोगी इवन के उस्तो बाद भी जेड़े आनगे अम्बैसी फी डॉकुमेंट्स जी उन्हादे बस पास्पोर्ट हो गया आईटी आर्जोनिया चाहिए है उन्हादे फंडिंग दे वीचे पांस तो शेही लाग खर प्या बैलेंस होना चाहिए बाकि सारी फाइलिंग सा डेवलो रेडी होगी ते उन्हादा वीजा कड़ा के दमागे पीजनी भी निला मांगे सारी ती सारी फिस वीजा आनतो बाद लॉजीक बहुत अच्छी ओफर है क्रिस्मिस तक जिनने भी इस वीडियनों देख रहे हो इनकेस तुसी आना चाहने हो तो एवन प्रीजी नों मिलो और दिट्टे के जड़े नंबर हैं उन्हादे पर तुस बहुत अच्छी तुसी मतलब इंफर्मेशन जड़ी के दे बीचे बचाहिए मैं बहुत ज्यादा शुक्र गुजा रहा है कि बार बार जड़ाएगा तो नों तकलीफ दन्या तुसी इंफर्मेशन दन्या साथे वीवर्स नों बहुत बहुत शुक्र रिया जी तैंक यू स चीज़ा ले सकती हूं लेकिन जिसरा सर कहे रहें के एक तो नों कॉंशियस रहना पूब अगर तुसी सही जगा पहुंचने और अपने ड्रीम पूरा करना है ता पिछे लोगों तो देख रहा होएगा ड्रीम स्टार पहुंच के तुसी अपना सुपना पूरा करो मंजी न झाल